भारत माता की इनकलाब वन्दे वन्दे इतनी बड़ी संख्या में कोने कोने से आई हुए मेरे प्यारे बहनों भाईयों माताओं बुजर्गों बच्चों आप सब लोगों को मेरा नमश्कार सब को मेरा प्रणाम आज जब मैं यहां आ रहा था किसी ने मुझसे पूछा सर कहां जा रहे हो मैंने का मध्यपरदेश जा रहा हूं कहते हैं वो ही जहां व्यापम घोटाला हुआ था सोचो इन नेताओं ने इन पार्टियों ने मध्यपरदेश का क्या बदनाम कर दिया मध्यपरदेश के लोग महंती लोग हैं मध्यपरदेश के लोग इमानदार लोग हैं मध्यपरदेश के लोग देश भक्त लोग हैं लेकिन आप जब पूरे देश के अंदर मध्यपरदेश की चर्चा होती है तो लोग कहते हैं वो ही राज्य जहां पे व्यापम घोटाला हुआ था आपका क्या कसूर है? लोगों का क्या कसूर है? आपके नेताओं ने और आपकी पार्टियों ने आज पूरे देश के अंदर आपका नाम बदनाम कर दिया एक डाइम दिल्ली का भी यही आल था जब दिल्ली में कॉंग्रेस की सरकार थी पूरे देश में जब दिल्ली की चर्चा होती थी कहते थे वो कॉमन वेल्ट घोटाले वाला दिल्ली, सी एन जी घोटाले वाला दिल्ली, टू जी घोटाले वाला दिल्ली, दिल्ली घोटालों के नाम से जाना जाता था आज जब से आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है, पूरे देश में जब दिल्ली की चर्चा होती है, लोग क्या कहते हैं, दिल्ली जहां पे अच्छे अच् दिल्ली जहां पे बिजली मुफ्त है दिल्ली जहां पे 24 घंटे बिजली आती है दिल्ली जहां पे पानी शांदार है आज दिल्ली अपने कामों की वज़े से शिक्षा के लिए स्वास्त के लिए पूरे देश में जाना जाता है मेरे पास मध्य परदेश के कुछ लोग आए बोले सर हमारे अब बिजली बड़ी महंगी है बिजली महंगी है या सस्ती है आपको जानके ताजुब होगा दिल्ली में बिजली फ्री है दिल्ली में बिजली मुफ्त है बिजली का बिल नहीं आता बिजली का बिल जीरो आता है, जीरो, जीरो मतलब जीरो एक भी पैसा नहीं देना पड़ता, एक साल से हमारी पंजाब में सरकार बनी है, पंजाब में भी अब बिजली का बिल जीरो आने लगा है, जीरो, मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं ये देख रहा हूं, कई लोग बड़े च जीरो आता है जीरो पंजाब में बिजली का बिल जीरो आता है जीरो और 24 घंटे बिजली आती है 24 घंटे बिजली के पावर कट नहीं लगते पहले दिल्ली में 88 घंटे पावर कट लगते थे जब से दिल्ली में हमारी सरकार आई है 24 घंटे बिजली आती है जीरो बिजली का ब पंजाब में एक साल पहले तक साथ साथ आठ आठ गंटे के पावर कट लगते थे जब से हमारी सरकार आईए पंजाब में 24 घंटे बिजली आती है जीरो बिजली कबिल आता है मुझे पता चला है कि मद्धे परदेश में भी आठ आठ दस दस घंटे के पावर कट लगते हैं और 200 यूनिट के मुझे बताया गिया 2000 रुपे का बिल आता है 2000 रुपे का बिल एक बिचारा आम आदमी बिजली का बिल भरेगा कि कमाएगा कि खाएगा क्या करेगा दोस्तों जब मैंने दिली में बिजली का बिल जीरो करा मोधी जी बड़े नराज हो गए प्रदान मंत्री जी बहुत नराज गुसा हो गए मेर से बहुत ज़़ादा बोने केजरी वाल फूरी के रहवडी बढ़ रहा है केजरिवाल फ्री की रेवड़ी बांट रहा है प्रधान मंत्री जी बहुत बड़े हैं हम तो बहुत छोटे हैं मैं प्रधान मंत्री जी को पूरी विनम्रता से कहना चाहता हूँ हाँ मोधी जी मैं फ्री की रेवड़ी बांट रहा हूँ आपको क्या तकलीफ है अगर मैं फ्री की रेवडी बाट रहा हूं तो आपको फ्री की रेवडी चाहिए की नहीं चाहिए दिल्ली वालों को हर दिल्ली वाले के हाथ में मैंने साथ साथ फ्री की रेवडी रख दी साथ फ्री की रेवडी हर एक दिल्ली वाले के हाथ में पहली रेवडी हर दिल्ली वाले की बिजली मुफ्त कर दी मैंने 24 घंटे बिजली फ्री कर दी 24 घंटे बिजली आती है मुफ्त बिजली आती है पहली फ्री की रेवडी दूसरी फ्री की रेवडी पूरे दिल्ली में शानदार स्कूल बना दिये इतने अच्छ-च्छ स्कूल, इतने अच्छ-च्छ स्कूल बच्चों के पढ़ाई लिखाई के लिए गरीबों के बच्चे, अमीरों के बच्चे एक साथ पढ़ते हैं अब एक ही डेस्क पे जज का बेटा, आयेस अफसर का बेटा और रिक्षे वाले का बेटा एक ही डेस्क पे बैठके एक साथ पढ़ते हैं दिल्ली के अंदर सब के बच्चों के लिए मैंने शिक्षा मुफ्त कर दी पूरी शिक्षा मुफ्त शानदार स्कूल बना दिये पूरी दिल्ली में ये दूसरी रेवडी तीसरी रेवडी सब का इलाज मुफ्त कर दिया सब का बच्चा, बूड़ा, जवान, औरत, आदमी, ब्रामन बनिया इस जात का, उस जात का, इस धरम का, उस धरम का अमीर गरीब शानदार सरकारी अस्पताल बना दिये जगे जगे महला क्लिनिक खोल दिये सब का इलाज मुफ्त कर दिया ये तीसरी रेवडी चोफी रेवडी सब का पानी मुफ्त कर दिया साफ पानी और पानी का बिल नहीं आता, पानी का बिल जीरों आता है पांचवी रेवडी बसों के अंदर महिलाओं का सफर फ्री कर दिया किसी भी बस में, चाह सरकारी और चाह प्राइवेट और किसी भी बस में महिला चड़ जाए उसके पैसे नहीं लगते फ्री में चलती है महिलाओं छटी रेवडी हर एक घर के बुजुर्गों को फ्री में तीर थियात्रा करा के लाता हूं अयोध्या जी ले जाता हूं द्वार का दीश ले जाता हूं शिर्डी बाबा ले जाता हूं रामेश्वरम ले जाता हूँ पूरे देश में जहां आपको हो वहीं बुजुर्गों को तीर थियात्रा करा के लाता हूँ और साथ वी रेवडी अपने युवाओं के लिए रोजगार का इंतजाम कर रहे हैं बारा लाख बच्चों का रोजगार का इंतजाम किया भगवनतमान ने 30,000 सरकारी नोकरियां दे दी और अब ही 3,000,000 बच्चों के लिए नोकरियों का इंतजाम कर रहे हैं 3,000,000 साथ फ्री की रेवडी देता हूँ मैं साथ फ्री की रेवडी मोधी जी मेर से बहुत गुसा है बहुत नराज है मोदी जी मेर से मैं आपको पूछना चाहता हूँ आपको ये साथ रेवडिया चाहिए की नहीं चाहिए एक बार ये दोना हाथ उपर करके बता दो ये फ्री की रेवडिया चाहिए की नहीं चाहिए मैं मोदी जी से कहना चाहता हूँ मोदी जी इतनी महंगाई का रखी है आपने चारो तरफ इतनी महंगाई का रखी है मैंने अगर हर इनसान की चेहरे पे थोड़ी सी मुस्कान ला दी तो बताओ मैंने क्या पाप कर दिया इतनी महंगाई हो रही है चारो तरफ मैंने एक अदमी से पूछा बोला जी आज कल घर क खर्चा नहीं चलता तंखा बढ़ी नहीं खर्चे रोज बढ़ रहे हैं दूद महहंगा हो गया सबजीय महंगी हो गई आटा महंगा हो कैसे हो गई महंगाई इतनी पूरे देश में इतनी महंगाई कैसे हो गई इतनी महंगाई हो गई क्योंकि उन्होंने लूट मचा रखी है सरकारी खजाने की लूट मचा रखी है इन्होंने मोदिय जी अपने दोस्तों में खुले आम पैसे लुटा रहे हैं उनके एक दोस्त न बैंक से 34 हजार करोड रुपए का लोन लिया बंबई का एक आदमी है मोदी जी का दोस्त है 34 हजार करोड का लोन लिया मोदी जी ने सारा लोन माफ कर दिया सारा लोन माफ कर दिया एक और आदमी गुजरात का उसने 22 हजार करोड रुपए का लोन लिया बैंक से 22.000 करोड. मोदी जी ने सारा लोन माफ कर दिया. अरे ऐसे खजाना लुटा रहे है, ऐसे खजाना लुटा रहे है, खुली लूट चल रहی है और पैसा कहां से आ रहा है? आपके ओपर टेक्स लगा रहा है. दूद पे टेक्स लगा दिया, छाच पे टेक्स लगा दिया, पनीर पे टेक्स लगा दिया, आटे पे टेक्स लगा दिया, चावल पे टेक्स लगा दिया, तेल पे टेक्स लगा दिया, हर चीज पे टेक्स लगा दिया अंग्रेज हम कहतें अंग्रेज हमारा खून चूसते थे इतना खून तो अंग्रेजों ने भी नी चूसा अंग्रेजों ने भी कभी आटे पे टेक्स नहीं लगाया था अंग्रेजों ने कभी दूद पे टेक्स नहीं लगाया था अंग्रेजों ने कभी चाहे पे टेक्स नी लगाया था अंग्रेजों ने कभी चावल पे खाने पीने की जीजों पे टेक्स नी लगाया था पिछले 75 साल में एक बार भी खाने पीने की चीज़ पे टेक्स नी लगा था देश में पहली बार मोधी ने पहली बार टेक्स लगाया खाने पीने की चीए और कितना टेक्स पेट्रोल ले लो पेट्रोल क्या भागए यहाँ पे मध्यपरदेश में 108 रुपे 108 रुपे पेट्रोल है आपके यहाँ उसमें 57 रुपे पेट्रोल और बाकी सारा टैक्स 57 रुपे का पेट्रोल बाकी सारा टैक्स सोचो कितना टैक्स ले रहे हैं ये कितना टैक्स ले रहे हैं ये ये सारा टैक्स का पैसा पूरे देश से टैक्स का पैसा लूटके 20 हजार करोड इसको दे दिये 30,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 में माफ करे क्या? उसके फ्री में माफ करे क्या? आज की दुनिया में कोई भाई नहीं है, कोई दोस्त नहीं है, कोई मा नहीं है, कोई बाप नहीं है, 34,000удь मोपी जी ने अगर किसी के माफ करे तो फ्री में माफ करे क्या कुछ तो लिया होगा कितना लिया होगा कितना लिया होगा भाई साथ बता है 11,00,00 रुपे माफ कर दिये मोपी जी ने ग्यारा लाख करोड रुपए माफ कर दिये लुटा दिये मोधी जी ने कितना पैसा बनाया होगा बाई साथ कितना पैसा बनाया हो बेमानी करें मोधी जी और जेल में भेजें मनीज सिसोदिया को बताओ मनी सिसोदिया का क्या कसूर है एक बिचारा टीचर का बेटा गरीबों के बच्चों को पढ़ाने चला था मनीज सिसोधिया ने पूरी दिली में जगे जगे स्कूल बनवाए गरीबों के बच्चों के लिए स्कूल बनवाए सवेरे छे बजे उठता था और स्कूलों में चला जाता था मनीज सिसोधी आज जेल में और बेमानी करने वाले खुले आम घूम रहे हैं दोस्तों दस साल में इन लोगों ने बेड़ा गर्क कर दिया देश का दस सालों के अंदर नोट बंदी करी इनों ने मैं पूछना चाहता हूँ आप से किसका फायदा हुआ नोट बंदी से कह रहे थे ब्रश्टाचार दूर होगा ब्रश्टाचार दूर हुआ कह रहे थे आतंकवाद दूर होगा आतंकवाद दूर हुआ कोई फायदा नहीं हुआ कोई फायदा नहीं हुआ बाई साब अगर आज पढ़ी लिखी सरकार होती किसी हालत में नोट बंदी ना करती बिल्कुल नोट बंदी ना करती मैंने एक इंटरव्यू देखा था प्रधान मंत्री जी का उनसे पूछा प्रधान मंत्री जी आप कितने पढ़े हो बुले मैं बस गाउं के स्कूल में गया हो मैं कॉलिज नहीं गया मैंने उनका एक भाशन सुना था प्रधान मंत्री जी का उस भाशन में कह रहे थे मैं बस गाउं के स्कूल में गया हो मैं कहीं कॉलिज वालिज की पढ़ाई नहीं करी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ क्या आज आधूनिक 21 सदी के भारत के प्रधानमंत्री को पढ़ा लिखा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूँ कहानी का नाम है चौथी पास राजा यह कहानी यह दिखाती है कि अगर किसी देश का राजा अनपड़ो अगर किसी देश का राजा भ्रष्टो अगर किसी देश का राजा एहिंकारी हो तो एक महान देश भी कैसे डूब जाता है यह कहानी यह दिखाती है एक बहुत महान देश था बहुत महान देश था उस देश में एक गाउं में एक बहुत गरीब परिवार में एक बच्चे का जनम हुआ तो गाउं में जैसे बच्चे का जनम होता है गाउं का हर गाउं का एक जोच्छी होता है पंड़त होता है वो जोच्छी आया उसने बच्चे की कुंडली बनाई बच्चे की कुंडली बना के जोच्छी बोला माई तेरा बेटा बड़ा हो के बहुत बड़ा समराट बनेगा मा बोली मैं तो एक बहुत गरीब हारत हूं मेरा बेटा समराट कैसे बनेगा जो ची बोला नहीं माई इसके बच्चे की कुंडली में लिखा है बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लगा उसे गाओं के स्कूल में भर्ती करा दिया बच्चे का पढ़ने लिखने में मननी लगता था किसी तरह से मुश्किल से उसने चोथी पास करी माने स्कूल से नाम कटा दिया बुला धोड़ी कमाई करके लाएगा घर का खर्चा चलेगा घर के पास एक रेलवे स्टेशन था रेलवे स्टेशन पे बच्चा जाके चाय बेचने लगा बच्चा भाशन बड़े अच्छे देता था बच्चपन से ही भाशन बड़े अच्छे देता था एक बार भाशन देना शुरू करता और जो बंदी नहीं होता गाउं के लड़कों को इकठा कर लेता और भाशन देना चालू करता धीरे धीरे करके बच्चा बढ़ा हुआ जोच्षी ने कहा था कुंडली में लिखा था बच्चा उस महान देश का राजा बन गया बढ़ा हो के अब बच्चा राजा तो बन गया उस चोथी पास राजा को कुछ भी ना आए पढ़ना लिखना आता नहीं था समझ थी नहीं अफसर आते थे जो मर्जी फाइल पे साइन करा के ले जाते थे अफसर जो मर्जी फाइल पे अफसर उसको अंग्रेजी में बोलते हैं उसको समझ नहीं आता जो मर्जी फाइल पे राजा साइन कर देता अफसरों की आश हो गई धीरे धीरे पूरे देश में फैल गया कि राजा अनपड़ है राजा को बड़ा चिंता होने लगी कि लोग तो मेरा मजाक उड़ाते है राजा ने जुगाड करके कहीं से एक फरजी डिगरी का इंतजाम कर लिया इम्मे की डिगरी राजा बोला मैं मैं हूँ अब जनता हसने लगी जनता को तो पता था असलियत क्या है जनता को तो पता था राजा की डिगरी फरजी है दोस्तों धीरे धीरे लोग उसके पास आते और उसे बेवकू बना के जो मर्जी करके चले जाते एक दिन कुछ लोग आए, बोले महराज नोट बंदी कर दो, आप जैसा इतना बड़ा राजा ही नोट बंदी कर सकता है नोट बंदी करने से ब्रष्टाचार दूर हो जाएगा, आतंकवाद दूर हो जाएगा राजा को समझ तो थी नहीं, लोगों ने चड़ा दिया, राजा भी चड़ गया, राजा ने नोट बंदी कर दी और भाई साव पूरे देश के अंदर लोग लाइनों में खड़े हो गए, बैंकों के आगे नंबी नंबी लाइने लग गई, इतने लोग मारे गए और वो महान देश बीस साल पीछे चला गया, बीस साल पीछे चला गया, महान देश बीस साल पीछे एक दिन उस राज्ज के अंदर उस देश के अंदर बहुत बड़ी महमारी आई उस महमारी में कई लोग मारे गए एक आदमी ने आके राजा को कहा महराज पूरे देश के लोगों को बोलो कि ताली और चम्मच बजाएंगे ताली और चम्मच से अब राजा को समझ तो थी नहीं पड़ा लिखा था नहीं अनपड़ा था पूरे देश से उसने ताली और चम्मच बजवा दिये लोग मरते रहे लोग बहुत ऑक्सीजन की कमी से लोग मरते रहे दोस्तों दीरे दीरे उस राजा के दोस्तों ने लूट मार मचा दी राजा ने किसी को दस हजार करोड दे दीए किसी को बीस हजार करोड दे दीए पूरे देश में महाँ महंगाई महंगाई फैल गई बेरुजगारी फैल गई बलातकार होने लगे चारो तरफ आहाकार मच गया उपर सारे देवता देख रहे थे आश्मान में सारे देवता इकटे हुए और सारे देवता मिलके शिव जी महराज के पास गए बोले महराज कुछ करो प्रिच्वी पे घोर अन्याय हो रहा है गोर पाप हो रहा है कुछ करो महराज ने आखे बंद करके ध्यान किया और शिवजी महराज ने उस महान देश के हर आदमी के अंदर आके ऐसी भावना डाली कि अगली बार जब चुनाव हुआ अपने आप लोगों का बटन उसके बटन पे नहीं या दूसरा बटन दब गया लोगों का और वो राजा हार गया उस चुनाव के अंदर और मैंने सुनाएं कि आज कल वो राजा दुबारा उसी स्टेशन पे जाके चाए बेच रहा है दोस्तों वक्त बड़ा बलवान है वक्त बड़ा बलवान है वक्त से डरना चाहिए और अंत में मैं आप लोगों को यही कहना चाहता हूँ जैसे दिल्ली के लोगों ने बीजेपी और कॉंग्रेस को उखाड के फेका जैसे पंजाब के लोगों ने बीजेपी कॉंग्रेस सकाली दल को उखाड के फेका एक मौका आप लोग आम अदमी पार्टी को देखे देखो मैं आपको कहना चाहता हूँ आप इस मामा को भी भूल जाओगे और मामा के सारे इन चेले चपाटों को भी भूल जाओगे भारत मातागी